लीजिए सुनिए शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की लिखी कहानी, महेश, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। गाँव का नाम है काशीपुर। छोटा सा गाँव और जमींदार उससे भी छोटा, मगर फिर भी उसका दबदबा ऐसा कि कोई प्रजा चूं तक नहीं कर सकती। छोटे लड़के की जन्मतिथि की पूजा थी। पूजा समाप्त करके तर्करत्न महाशय दोपहर के वक्त घर लौट रहे थे। बैसाख खत्म होने को है, पर आकाश में कहीं बादल की छाया तक नहीं। अनावृष्टि के आकाश से मानो आग झर रही हो। सामने का दिगंतव्यापी मैदान कड़ी धूप से सूख कर फटने लगा है और उन लाखों दरारों में से धरित्री की छाती का खून मानो धुआँ बनकर उड़ा जा रहा है। अग्निशिखा सी उसकी लहराती हुई ऊर्ध्व गति की तरफ़ देखने से सिर चकराने लगता है, जैसे नशा आ गया हो। उस मैदान के किनारे रास्ते पर गफूर जुलाहे का घर है। उसकी मिट्टी की दीवार गिर गई है और आँगन सड़क से आ मिला है। मानो अंतःपुर की लज्जा और आबरू पथिकों की करुणा के आगे आत्मसमर्पण करके निश्चिंत हो गई हो। सड़क के किनारे एक पेड़ की छाया में खड़े होकर तर्करत्न ने पुकारा, ओरे ओ गफूरा, घर में है क्या? उसकी दस एक साल की लड़की ने दरवाजे के पास आकर कहा, क्यों? बापू को तो बुखार आ गया है। बुखार? बुला हरामजादे को, पाखंडी, म्लेच्छ कहीं का। शोरगुल सुनकर गफूर मियाँ घर से निकलकर बुखार में कांपता हुआ बाहर आ खड़ा हुआ। फूटी दीवार से सटा हुआ एक पुराना बबूल का पेड़ है, उसकी डाल से एक बैल बंधा हुआ है। तर्करत्न ने उसकी तरफ़ इशारा करके कहा, ये क्या हो रहा है, सुनू तो सही। ये हिंदुओं का गाँव है, जमींदार ब्राह्मण है, सो भी कुछ होश है? उनका चेहरा गुस्से और धूप से सुर्ख हो रहा था, लिहाजा उस मुँह से गर्म और तीखी बात ही निकलेगी। मगर कारण न समझ सकने से गफूर सिर्फ़ उनके मुँह की तरफ़ देखता रहा। तर्करत्न ने कहा, सवेरे जाते वक्त देख गया था, बंधा था, और दोपहर को लौटते वक्त देख रहा हूँ कि ज्यों का त्यों बंधा हुआ है। गौहत्या होने पर मालिक साहब तुझे ज़िंदा गाड़ देंगे, वे ऐसे वैसे ब्राह्मण नहीं है। क्या करूँ पंडित महाराज, बड़ी लाचारी में पड़ गया हूँ। कई दिन से बुखार में पड़ा हूँ, पगहा पकड़कर थोड़ा बहुत चारा लाता सो होता नहीं, चक्कर खाकर गिर पड़ता हूँ। तो खोल दे, आप ही चराएगा। कहाँ छोड़ा हूँ पंडित जी, लोगों के धान अभी सब झाड़े नहीं गए हैं, खलिहान में पड़े हुए हैं, पुआल भी अभी तक ज्यों का त्यों पड़ा है, और मैदान तो सब सूख कर सफाचट हो रहा है, कहीं भी मुट्ठी भर घास नहीं। किसी के धान में मुँह मार दे, किसी का पुआल तहस नहस कर डाले, कोई ठीक नहीं। छोड़ूं तो कैसे छोड़ूं महाराज?
तर्करत्न ने जरा नरम होकर कहा, नहीं छोड़ता तो कहीं छाह में बांधकर दो आटी पुआल ही डाल दे। चबाया करेगा तब तक। तेरी लड़की ने भात नहीं रांधा। माड़ पानी दे दे थोड़ा सा पी लेगा। गफूर ने कुछ जवाब नहीं दिया। निरूपाई की भांति तर्करत्न के मुँह की तरफ़ देखता रहा। उसके मुँह से एक दीर्घ निश्वास निकल पड़ा। तर्करत्न ने कहा, सो भी नहीं है क्या? पुआल सब क्या कर दिया? हिस्से में जो कुछ मिला था, सो बेच बूझ कर पेटाए स्वाहा। बैल के लिए भी थोड़ा सा नहीं रखा। कसाई कहीं का? इस निष्ठुर अभियोग से गफूर की मानो जबान बंद हो गई। क्षण भर बाद उसने आहिस्ते से कहा, जो कुछ हिस्से में मिला था, सो मालिक साहब ने पिछले बकाया में रखवा लिया। रो बिलख कर हाथ पाँव जोड़ के कहा, बाबू साहब हाकिम हैं आप, आपका राज्य छोड़कर भाग थोड़े ही सकता हूँ। मुझे थोड़ा सा पुआल दे दीजिए, छप्पर छाना है, एक कोठरी है, बाप बेटी का रहना है, सो भी खैर इस साल ताड़ पत्तों से गुजर कर लूँगा, लेकिन मेरा महेश भूखों मर जाएगा। तर्करत्न ने हंसकर कहा, उफ, और आपने शौक से इसका नाम रख छोड़ा है महेश, हँसी आती है। मगर ये व्यंग गफूर के कानों में नहीं गया। वो कहने लगा, लेकिन हाकिम की मेहरबानी नहीं हुई। दो महीने की खुराक लायक धान हम लोगों को दे दिया, लेकिन पुआल सब हिसाब में ले लिया। इस बेचारे को एक तिनका तक नहीं मिला। ये कहते कहते उसका गला भर आया, परंतु तर्करत्न को उस पर करुणा नहीं आई। बोले अच्छा आदमी है तू तो पहले से ले रखा है, देगा नहीं? जमींदार क्या तुझे अपने घर से खिलाएगा? अरे तुम लोग तो राम राज्य में बसते हो, आखिर कौम तो नीच ही ठहरी, इसी से बुराई करता फिरता है। गफूर ने लज्जित होकर कहा, बुराई क्यों करने लगा महाराज? उनकी बुराई हम लोग नहीं करते, लेकिन दूँ कहाँ से बताइए? चार बीघे खेत हिस्से में जोतता हूँ, पर लगातार दो साल अकाल पड़ गया। खेत का धान खेत में सूख गया। बाप बेटी को दोनों चाक भरपेट खाने को भी नहीं मिलता। घर की तरफ़ देखिए, बरसा होती है तो बिटिया को लेकर एक कोने में बैठ के रात बितानी पड़ती है। पैर फैलाकर सोने को भी जगह नहीं। महेश की तरफ़ देखिए, हड्डियाँ निकल आई हैं। देना दीजिए महाराज, थोड़ा सा पुआल उधार दे दीजिए, दो चार दिन इसे भरपेट खिला दूँ। कहते कहते वो धप से ब्राह्मण के पैरों के पास बैठ गया। तर्करत्न महाशय तीर की तरह दो कदम पीछे हटकर बोल उठे, अरे मर, छू लेगा क्या? नहीं महाराज, छुऊँगा क्यों? छुऊँगा नहीं। इस साल दे दीजिए महाराज, थोड़ा सा पुआल दे दीजिए। आपके यहाँ चार चार टाले लगी हुई हैं, उस दिन मैं देख आया हूँ। थोड़ा सा दे देने से आपको कुछ मालूम भी नहीं होगा। बड़ा सीधा जीव है, मुँह से कुछ कह नहीं सकता, सिर्फ़ टुकुर टुकुर देखता रहता है और आँखों से आँसू डालता रहता है। तर्करत्न ने कहा, उधार तो ले लेगा पर अदा कैसे करेगा सो तो बता।
गफूर ने आशान्वित होकर व्यग्र स्वर में कहा, जैसे बनेगा मैं चुका दूँगा महाराज जी, आपको धोखा न दूँगा। तर्करत्न महाशय ने मुँह से एक प्रकार का शब्द करके गफूर के व्याकुल कंठ का अनुकरण करते हुए कहा, धोखा नहीं दूँगा, जैसे बनेगा चुका दूँगा। रसिक नागर बन रहा है, चल चल हट, रास्ता छोड़, घर जाना है, बहुत अबेर हो गई है। इतना कहकर मुस्कुराते हुए कदम बढ़ाया ही था कि अचानक डर से पीछे हटते हुए गुस्से में आकर कहने लगे, अरे मर, सींग हिलाकर मारने आ रहा है, सींग मारेगा क्या? गफूर उठ के खड़ा हो गया। पंडित जी के हाथ में फल, मूल और भीगे चावलों की पोटली थी। उसे दिखाते हुए गफूर ने कहा, गंध मिल गई है ना उसे, इसी से कुछ खाने को माँगता है। खाने को माँगता है? ठीक है, जैसा खुद गंवार किसान है वैसा ही बैल है। पुआल तो नसीब नहीं होता, केले चावल खाने को चाहिए। हटा हटा, रास्ते से एक तरफ़ हटाकर बाँध। कैसे सींग है, किसी दिन किसी की जान न ले ले। कहते हुए पंडित जी एक तरफ़ से बचकर निकल गए। गफूर उनकी तरफ़ से दृष्टि हटाकर कुछ देर तक महेश की तरफ़ एकटक देखता रहा। उसकी गंभीर काली आँखें वेदना और भूख से भरी थी। उसने कहा, तुझे दिया नहीं मुट्ठी भर? उन लोगों के पास बहुत है, फिर भी देते नहीं किसी को। ना दे। कहते कहते उसका गला रुंध आया और आँखों से टप टप आँसू गिरने लगे। महेश के पास आकर वो चुपचाप उसके गले पर, माथे और पीठ पर हाथ फेरता हुआ चुपके से कहने लगा, महेश तू मेरा लड़का है, तो हम लोगों को आठ साल तक खिलाता पिलाता रहा है। अब बूढ़ा हो गया है, तुझे मैं भरपेट खिला भी नहीं सकता। लेकिन तू तो जानता है कि तुझे मैं कितना चाहता हूँ। महेश ने इसके उत्तर में सिर्फ़ गर्दन बढ़ाकर आराम से आँखें मीच लीं। गफूर अपने आँसू महेश की पीठ पर पहुँचता हुआ उसी तरह अस्फुट स्वर में कहने लगा, जमींदार ने तेरे मुँह का कौर छीन लिया। मसान के पास जो चरने की जगह थी उसे भी पैसे के लोभ से ठेके पर उठा दिया। ऐसे अकाल में तुझे कैसे जिलाए रखूँ बता। छोड़ देने से तो दूसरों की टाल पर मुँह मारेगा, लोगों के केले के पेड़ तोड़कर खा जाएगा। तेरे लिए अब मैं क्या करूँ? देह में अब तेरे ताकत भी नहीं, गाँव का कोई भी अब तुझे चाहता नहीं। लोग कहते हैं अब तुझे बेच देना चाहिए। मनी मन इन शब्दों के उच्चारण करते ही उसकी आँखों से टपटप आँसू गिरने लगे। उन्हें हाथ से पोंछकर वो इधर उधर देखने लगा। फिर फूटे घर के छप्पर से थोड़ा सा पुराना मैला भद्दा पुआल खींच लाया और उसे महेश के सामने रखकर धीरे से कहने लगा, ले जल्दी से थोड़ा बहुत खा ले, देर होने से फिर। बापू! क्यों बिटिया, आओ भात खा लो। कहती हुई अमीना घर से निकलकर दरवाजे पर आ खड़ी हुई। क्षण भर देखकर उसने कहा, महेश को फिर छप्पर का पुआल खिला रहे हो बापू?
ठीक इसी बात का उसे डर था। लज्जित होकर बोला, सड़ा सड़ाया पुआल है बिटिया, अपने आप झरझर के गिर रहा था। मैं जो भीतर से सुन रही थी बापू, तुम खींच के निकाल रहे थे। नहीं बिटिया, ठीक खींच के नहीं निकाला। लेकिन दीवार जो गिर जाएगी बापू। गफूर चुप रहा, सिर्फ़ एक कोठरी के सिवा और सब कुछ टूट फूट गया है, और इस तरह करने से अगली बरसात में वो भी नहीं टिक सकती। ये बात उससे ज़्यादा और कौन जानता है, और इस तरह और कितने दिन कट सकते हैं। लड़की ने कहा, हाथ पाँव धोकर भात खाओ बापू, मैं परोस चुकी हूँ। गफूर ने कहा, मार तो जरा दे जा बिटिया, महेश को पिला पिलू कर निर्चू होकर खाने बैठूँगा। मार तो आज नहीं रहा बापू, हड़िया में ही रह गया। नहीं है? गफूर चुप हो रहा। ऐसे कष्ट के दिनों में जरा भी कोई चीज़ बिगाड़ी नहीं जा सकती। इस बात को दस साल की लड़की भी समझ गई है। हाथ पाँव धोकर वो कोठरी के भीतर जाके खड़ा हो गया। एक पीतल की थाली में पिता के लिए दाल भात परोसकर बेटी अपने लिए एक मिट्टी की थाली में दाल भात लिए बैठी है। देखकर गफूर ने धीरे से कहा, अमीना, मुझे तो फिर आज जाड़ा मालूम हो रहा है बिटिया। बुखार में खाना क्या ठीक होगा? अमीना ने उद्योगने चेहरे से कहा, मगर तब तो तुमने कहा था कि बड़ी भूख लग रही है। तब तब शायद बुखार नहीं था बेटी। तो उठा के रख दूँ, शाम को खा लोगे? गफूर ने सिर हिलाकर कहा, मगर ठंडा भात खाने से तो तबीयत और भी खराब हो जाएगी अमीना। अमीना ने कहा तो फिर? गफूर ने न जाने क्या क्या सोच विचार कर सहसा इस समस्या की मीमांसा कर डाली। बोला, एक काम करो ना बेटी, ना हो तो महेश को खिला दो। रात को फिर मेरे लिए मुट्ठी भर नहीं बना सकोगी अमीना। उत्तर में अमीना मुँह उठाकर क्षण भर चुपचाप पिता के मुँह की ओर देखती रही, फिर सिर झुकाकर धीरे से बोली, हाँ बना लूँगी बापू। गफूर का चेहरा सुर्ख हो उठा। बाप और बेटी में ये जो थोड़ा सा मायाचारी का अभिनय हो गया, उसे इन दो प्राणियों के सिवा शायद और भी एक जन ने अंतरिक्ष में रहकर देख लिया। पाँच सात दिन बाद एक दिन बीमार गफूर चिंतित चेहरे से अपने आँगन में बैठा था। उसका महेश कल से अभी तक लौटा ही नहीं। खुद वो कमज़ोर है, इसलिए अमीना उसे सवेरे से चारों तरफ़ ढूंढती फिर रही है। दिन छुपने से पहले उसने वापस आकर कहा, सुना है बापू, मानिक बाबू ने अपने महेश को थाने भिजवा दिया है। गफूर ने कहा, चल पगली। हाँ बापू, सच। उनके नौकर ने मुझसे कहा कि अपने बाप से जाके कह दे, दरियापुर के मवेशी खाने में ढूंढे जाकर।
क्या किया था उसने? उनके बगीचे में घुसकर उसने पेड़ पौधे बर्बाद कर दिए हैं। गफूर सन्न होकर बैठ रहा। महेश के संबंध में उसने अनेक प्रकार की दुर्घटनाओं की कल्पना की थी, पर ऐसी आशंका उसे नहीं थी। वो जैसा निरीह है, वैसा ही गरीब। लिहाजा पास पड़ोसी कोई उसे इतनी बड़ी सजा दे सकता है, इस बात का डर उसे नहीं था। खासकर मानिक घोष से तो उसे गऊ और ब्राह्मणों पर जिसकी भक्ति अन्य गांव तक प्रसिद्ध है, ऐसी आशा नहीं थी। लड़की ने कहा, दिन तो छुपा आता है बापू, महेश को लाने नहीं जाओगे? गफूर ने कहा, नहीं, लेकिन उसने तो कहा है कि तीन दिन के भीतर नहीं छुड़ाने से पुलिस वाले उसे गौहट्टी में बेच डालेंगे। गफूर ने कहा, बेच डालने दो। गौहट्टी ठीक क्या चीज है अमीना इस बात को नहीं जानती थी, परंतु महेश के संबंध में उसका उल्लेख होते ही उसका बाप कैसा विचलित हो उठता है, इस बात को उसने बहुत दफे देखा था। परंतु आज वो और कोई बात न कहकर चुपचाप धीरे से चला गया। रात के अंधेरे में छिपकर गफूर बंशी की दुकान पर जाकर बोला, चचा, आज एक रुपया देना होगा। कहते हुए उसने अपनी पीतल की थाली बंशी के बैठने के माचे के नीचे रख दी। इस चीज की तौल वगैरह से बंशी परिचित था। पिछले दो सालों में उसने इसे पांच छह दफे गिरवी रखकर एक एक रुपया दिया है, इसलिए आज भी उसने कोई आपत्ति नहीं की। दूसरे दिन फिर महेश अपने स्थान पर बंधा दिखाई दिया। वही बबूल का पेड़, वही रस्सी, वही खूंटी, वही रीति नांद, वही शुधातुर काली आंखों की सजल उत्सुक दृष्टि। एक बूढ़ा सा मुसलमान उसे अत्यंत तीव्र दृष्टि से देख रहा था। पास ही एक किनारे से दोनों घुटने मिलाए गफूर चुपचाप बैठा था। अच्छी तरह देखभाल कर उस बुढ़े ने चद्दर के छोर में से एक दस रुपये का नोट निकालकर उसकी तह खोल के बार बार उसे ठीक करता हुआ गफूर के पास जाकर बोला, अब मोल तोल करके इसे भुनाऊंगा नहीं, ये लो, पूरे दस के दस दिए देता हूं, लो। गफूर ने हाथ बढ़ाकर नोट ले लिया और उसी तरह चुपचाप बैठा रहा। जो दो आदमी बुढ़े के साथ आए थे उनके पगहा पर हाथ लगाते ही गफूर अकस्मात उठकर सतर हो गया और उद्यत स्वर में बोल उठा, पगहा से हाथ मत लगाना कह देता हूं, खबरदार अच्छा न होगा। वे चौंक पड़े। बुढ़े ने आश्चर्य के साथ कहा, क्यों? गफूर ने उसी तरह गुस्से में जवाब दिया, क्यों क्या, मेरी चीज है, मैं नहीं बेचता, मेरी खुशी। इतना कहकर उसने नोट को अलग फेंक दिया। उन लोगों ने कहा, कल रास्ते में बयाना जो ले आए थे, ये लो अपना बयाना वापस ले लो। कहकर उसने अंटी में से दो रुपया निकालकर झन्न से पटक दिए। एक झगड़ा उठ खड़ा होगा, इस ख्याल से बूढ़े ने हंसकर धीरता के साथ कहा, दबाव डालकर और दो रुपया ज्यादा लेना चाहते हो, यही तो, दे दो जी, जलपान के लिए उसकी लड़की के हाथ पर धर दो दो रुपये, बस यही तो। नहीं, मगर इससे ज्यादा कोई एक अधेला भी नहीं देगा, मालूम है?
गफूर ने ज़ोर से सिर हिलाकर कहा, नहीं। बुढ़े ने नाराज़ होकर कहा तो क्या, चमड़े की ही तो कीमत मिलेगी, नहीं तो माल इसमें क्या है? तोबा तोबा। गफूर के मुँह से अचानक एक भद्दी कड़वी बात निकल गई और दूसरे ही क्षण वो अपनी कोठरी में जाकर चिल्ला चिल्ला के धमकी देने लगा कि अगर वे जल्दी से गाँव के बाहर नहीं चले गए तो जमींदार के आदमियों को बुलवाकर जूते मारकर निकलवा देगा। शोरगुल सुनकर लोग इकट्ठे हो गए, मगर इतने में जमींदार के यहाँ से उसका बुलावा आ गया। बात मालिक साहब तक पहुँच गई थी। कचहरी में उस समय भले बुरे ऊंच नीच सभी तरह के आदमी बैठे थे। शिवशंकर बाबू ने आँखें तरेर कर कहा, गफूरा, तुझे क्या सजा दी जाए कुछ समझ में नहीं आता। किसकी जमींदारी में रहता है जानता है? गफूर ने हाथ जोड़कर कहा, जानता हूँ, हम लोग खाने बिना मर रहे हैं हुजूर। नहीं तो आज आप जो भी कुछ जुर्माना करते, मैं ना नहीं करता। सभी आश्चर्यचकित रह गए। इस आदमी को वे जिद्दी और बदमिजाज ही समझते आ रहे थे। गफूर ने रुंधे हुए गले से कहा, ऐसा काम अब कभी न करूँगा मालिक साहब। इतना कहकर उसने खुद ही दोनों हाथों से अपने कान पकड़े और आँगन में एक तरफ़ से दूसरी तरफ़ तक नाक रगड़कर वो खड़ा हो गया। शिवशंकर बाबू ने सदय कंठ से कहा अच्छा जा जा, हो गया, जा, अब कभी ऐसी मती मत करना। वर्णन सुनकर सबके रोए खड़े हो गए और इस विषय में किसी को रंच मात्र भी संदेह न रह गया कि ऐसा महापातक होते होते जो रुक गया, वो सिर्फ़ मालिक साहब के पुण्य के प्रभाव से और शासन के ज़ोर से। तर्करत्न महाशय भी उपस्थित थे। उन्होंने गो शब्द की शास्त्रीय व्याख्या की और ऐसी धर्म ज्ञान शून्य म्लेच्छ जाति को गाँव के आसपास कहीं भी क्यों नहीं बसने देना चाहिए, इस बात को प्रकट करके लोगों के ज्ञान नेत्र खोल दिए। गफूर ने किसी बात का जवाब नहीं दिया, बल्कि उसने इस अपमान और तिरस्कार को यथार्थ प्राप्त समझकर सिर माथे ले लिया और वो प्रसन्न चित्त से घर चला गया। उसने पड़ोसी के घर से माड़ मंगाकर महेश को पिलाया और उसकी देह सिर और सींगों पर बार बार हाथ फेर कर अस्फुट स्वर में वो न जाने क्या क्या कहता रहा। जेठ खत्म हो चला था। रुद्र की जिस मूर्ति ने एक दिन वैशाख के अंत में आत्मप्रकाश किया था, वो कितनी भीषण और कितनी बड़ी कठोर हो सकती है, इस बात का अनुभव आज के आकाश की तरफ़ बगैर देखे किया ही नहीं जा सकता। कहीं भी जरा करुणा का आभास तक नहीं। कभी इस रूप का लेश मात्र परिवर्तन हो सकता है और किसी दिन ये आकाश बदलियों से घिरकर सजल दिखाई दे सकता है। इस बात की आज कल्पना करते भी डर लगता है। समस्त प्रज्वलित नभ स्थल व्यापी जो आग लगातार झर रही है, उसका अंत नहीं, समाप्ति नहीं। सबको अंत तक जलाकर खाक किए बगैर वो नहीं रुकने की।
ऐसे दिन में ठीक दोपहर के वक्त गफूर घर लौटा। दूसरे के दरवाजे पर मजूरी करने की उसकी आदत नहीं और अभी बुखार को छूटे भी चार पाँच दिन ही हुए हैं। शरीर कमज़ोर है, थका हुआ। फिर भी आज वो काम की तलाश में निकला था। मगर ऐसी तेज धूप में जलने के सिवा और कुछ उसके हाथ नहीं आया। भूख, प्यास और थकान के मारे उसे आँखों के आगे अंधेरा दिखाई दे रहा था। आँगन में खड़े होकर उसने आवाज़ दी, अमीना, भात हो गया री? लड़की कोठरी में से आहिस्ते से निकलकर चुपचाप खूंटी के सहारे खड़ी हो गई। जवाब न पाकर गफूर चिल्लाकर बोल उठा, हुआ भात? क्या कहा? नहीं हुआ? क्यों? क्यों नहीं हुआ बता? चावल नहीं है बापू। चावल नहीं है? सवेरे क्यों नहीं कहा मुझसे? रात को तो कहा था। गफूर ने मुँह बनाकर उसके स्वर की नकल करते हुए कहा, रात को तो कहा था। रात को कहने से किसी को याद रहती है? कर्कश कंठ से उसका क्रोध दूना बढ़ गया। वो चेहरे को अधिकतर विकृत करके कहने लगा, चावल रहेगा कहाँ से? रोगी बाप खाए चाहे न खाए। धींगड़ी लड़की को चार चार पाँच पाँच दफे गटकने को चाहिए। आज से चावल मैं ताले में बंद करके रखूँगा। ला, एक लोटा पानी दे, मारे प्यास की छाती फटी जाती है। कह दे पानी भी नहीं है। अमीना उसी तरह सिर झुकाए खड़ी रही। कुछ देर बाद गफूर जब समझ गया कि घर में पीने का पानी तक नहीं, तब तो वो अपने को संभाल न सका। उसने चट से पास जाकर उसके गाल पर तड़ से एक तमाचा जड़ दिया और कहा, कल मुही हरामजादी लड़की, दिन भर तू किया क्या करती है? इतने लोग मरते हैं, तू क्यों नहीं मरती? लड़की ने कुछ जवाब नहीं दिया। मिट्टी की गागर उठाकर ऐसी कड़ाके की धूप में ही आँखें पोंछती हुई वो चुपचाप चल दी। मगर उसकी आँखों के ओझल होते ही गफूर की छाती में शूल सा चुभने लगा। बिगर माँ की इस लड़की को उसने किस तरह पाल पोस कर बड़ा किया है, सो वही जानता है। वो सोचने लगा, उसकी इस स्नेहमयी कार्यपरायण शांत लड़की का कोई दोष नहीं है। खेत का जो थोड़ा सा अनाज था, उसके निबट जाने के बाद से उसे दोनों वक्त भरपेट खाने को भी नहीं मिलता। किसी दिन एक छाक खाकर रह जाती है और किसी दिन वो भी नसीब नहीं होता। दिन में चार चार पाँच पाँच दफे खाने की बात जितनी असंभव है, उतनी ही झूठ और घर में पानी न रहने का कारण भी उससे छिपाना था। गाँव में जो दो तीन तालाब हैं, वे बिल्कुल सूख गए हैं। शिवचरण बाबू के पिछवाड़ी की पोखर में जो थोड़ा बहुत पानी है भी, सो सबको मिलता नहीं। और और तालाबों में एक आध जगह गड्ढा खोदकर जो कुछ पानी संचित होता है, उसके लिए छीना जपटी मच जाती है और वहाँ भीड़ भी बहुत रहती है। मुसलमान होने से वो उनके पास भी नहीं जा सकती। घंटों दूर खड़ी रहने के बाद बहुत निहोरे करने पर कोई दया करके उसके बर्तन में डाल दे तो वो घर लावे। इस बात को वो जानता था। हो सकता है कि आज पानी ना रहा हो या छीना झपटी के बीच किसी को लड़की पर कृपा करने का मौका ही न मिला हो। ऐसी ही बात हो गई होगी, ये समझकर उसकी आँखों में आँसू भर आए।
इतने में जमींदार का प्यादा जमदूत की तरह आँगन में आ खड़ा हुआ। बोला, गफूरा घर में है क्या? गफूर ने तीखे स्वर में उत्तर दिया, हूँ, क्यों, क्या है? बाबू साहब बुला रहे हैं, चल। गफूर ने कहा, अभी मैंने खाया पिया नहीं, पीछे जाऊँगा। इतना ज़बरदस्त हौसला प्यादे से सहा नहीं गया। उसने एक भद्दा संबोधन करके कहा, बाबू का हुक्म है जूता मारते मारते घसीट ले जाने का। गफूर दूसरी बार अपने को भूल गया। उसने भी एक कटु शब्द उच्चारण करते हुए कहा, महारानी के राज्य में कोई किसी का गुलाम नहीं है। लगान देकर रहता हूँ, मुफ़्त नहीं, मैं नहीं जाता। मगर संसार में इतने छोटे के लिए इतने बड़े की दुहाई देना सिर्फ़ व्यर्थ ही नहीं, बल्कि विपत्ति का भी कारण है। इतनी खैर हुई कि इतना क्षीण कंठ उतने बड़े कानों तक पहुँचा नहीं। नहीं तो उनके मुँह का अन्न और आँखों की नींद ही जाती रहती। इसके बाद क्या हुआ विस्तार से कहने की ज़रूरत नहीं। लेकिन घंटे भर बाद जब वो जमींदार के सदर से लौटकर चुपचाप पड़ रहा, तब उसका मुँह और आँखें सब फूल रही थीं। उसकी सजा का प्रधान कारण है महेश। उसके घर से बाहर निकलने के बाद ही वो पगहा तोड़कर भाग खड़ा हुआ और जमींदार के सहन में जाकर उसने फूलों के सारे पौधे नष्ट कर डाले। अंत में पकड़ने की कोशिश की गई तो वो बाबू साहब की छोटी लड़की को पटक कर भाग गया। ऐसी घटना ये पहली ही पहल हुई हो, सो बात नहीं, इसके पहले भी हुई है। पर गरीब होने से उसे माफ़ कर दिया जाता था। परंतु प्रजा होकर उसका ये कह देना कि वो लगान देकर रहता है और किसी का गुलाम नहीं, जमींदार से किसी भी तरह सहा नहीं गया। वहाँ उसने पिटने और बेइज्जत होने का जरा भी प्रतिवाद नहीं किया। सब कुछ मुँह बंद करके सह लिया और घर आकर भी वो उसी तरह मुँह बंद करके पड़ा रहा। भूख प्यास की बात उसे याद नहीं रही, लेकिन छाती के भीतर मानो आग सी जलने लगी। इस तरह कितनी देर बीत गई उसे कुछ होश नहीं, परंतु आँगन से सहसा अपनी लड़की का आर्त कंठ कान में पड़ते ही वो तड़ाक से उठ के खड़ा हो गया और लपका। बाहर जाकर देखता क्या है कि अमीना ज़मीन पर पड़ी है। उसकी फूटी गागर से पानी झर रहा है और महेश मिट्टी पर मुँह लगाए मानो मरुभूमि की तरह पानी सोख सोख कर पी रहा है। आँखों के पलक नहीं गिरे। गफूर का होश हवास जाता रहा। मरम्मत के लिए कल उसने अपने हल्का सिर खोल रखा था। उसी को दोनों हाथों से उठाकर उसने महेश के झुके हुए माथे पर ज़ोर से दे मारा। एक बार, सिर्फ़ एक बार महेश ने मुँह उठाने की कोशिश की। उसके बाद उसका भूखा प्यासा कमज़ोर शरीर ज़मीन पर लुढ़क पड़ा।
आँखों से आंसुओं की कुछ बूंदें कनपटियों की तरफ़ लुढ़क पड़ी और कान से थोड़ा सा खून बह निकला। दो तीन बार सारा शरीर थर थर कर कांप उठा, फिर सामने और पीछे के पैर जहाँ तक तन सकते थे तन्ना कर महेश ने अंतिम सांस छोड़ दी। अमीना रो उठी, क्या किया बापू? महेश तो अपना मर गया। गफूर टस से मस न हुआ, ना कुछ जवाब दिया, सिर्फ़ निर्निमेष दृष्टि से सामने पड़े हुए महेश की निमेषहीन गंभीर काली आँखों की तरफ़ देखता हुआ पत्थर की तरह निश्चल खड़ा रहा। दो घंटे के भीतर खबर पाकर दूसरे गाँव के मोची आ जुटे और महेश को बाँस में बांधकर बीहड़ की तरफ़ ले चले। उनके हाथों में पैने चमकते हुए छुरे देखकर गफूर सेहर उठा। चट से उसने आँखें मीच ली। उसके मुँह से एक लफ्ज तक नहीं निकला। मोहल्ले के लोग कहने लगे, तर्करत्न जी से व्यवस्था लेने के लिए जमींदार ने आदमी भेजा है। प्रायश्चित का खर्च जुटाने में अब तेरा घर द्वार तक बिक जाएगा। गफूर ने इन सब बातों का कोई जवाब नहीं दिया। वो घुटनों पर मुँह रखकर चुपचाप बैठा रहा। बहुत रात बीते गफूर ने लड़की को जगाकर कहा, अमीना, चल, हम लोग चले यहाँ से। वो बरामदे में सो रही थी। आँखें मीटती हुई उठ के बैठ गई। बोली, कहाँ बापू? गफूर ने कहा, फूलबाड़ी की जूट मिल में काम करने। लड़की आश्चर्य में पड़ गई और बाप का मुँह ताकने लगी। इसके पहले बड़े से बड़े दुख में भी उसका बाप जूट मिल में काम करने को राज़ी नहीं हुआ था। वो कह दिया करता था कि वहाँ धर्म नहीं रहता, लड़कियों की इज़्ज़त आबरू नहीं रहती इत्यादि। गफूर ने कहा, अब देरी मत कर बिटिया, चल, बहुत दूर पैदल चलना है। अमीना पानी पीने का लोटा और पिता के खाने की पीतल की थाली साथ में ले रही थी, पर गफूर ने मना कर दिया, ये सब रहने दे बिटिया, इनसे अपने महेश का प्रायश्चित होगा। अंधकारमय गंभीर निशीथ में गफूर लड़की का हाथ पकड़कर घर से निकल पड़ा। गाँव में उसका कोई आत्मीय नहीं था, लिहाजा किसी से कुछ कहने सुनने की भी ज़रूरत नहीं थी। आँगन पार होकर रास्ते के किनारे उस बबूल के पेड़ के नीचे पहुँचते ही वो ठिठक कर खड़ा हो गया और फूट फूट कर रोने लगा। तारों से जड़े हुए काले आसमान की तरफ़ मुँह उठाकर वो कहने लगा, अल्लाह, मेरा महेश प्यासा मर गया। उसके चरने खाने तक को किसी ने ज़मीन नहीं छोड़ी। मुझे जितनी चाहे सजा दे लो, मगर जिसने तुम्हारी दी हुई घास और तुम्हारा दिया हुआ प्यास का पानी उसे पीने नहीं दिया, उसका कसूर तुम कभी माफ़ मत करना। अभी आप सुन रहे थे शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की लिखी कहानी, महेश, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।